सो हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए जो टॉपिक लेके आए हैं वो ज़्यादातर आपके एग्जाम्स के क्वेश्चंस में पूछा भी जाता है, दैट इज़ determiners, राइट। और इसके कुछ हम ऐसी चीज़ों पे डिस्कस करेंगे जहां बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा determiner कहाँ पे लगाएं, क्या डिफरेंस है इनके बीच में, हम इसको कैसे कैसे हमें यूज़ करना है। विद एक्सरसाइज हम इसको अच्छे से सॉल्व भी करेंगे और इसको हम समझेंगे भी। सो, अगर आप चैनल पे न्यू है बेटा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक भी करना और शेयर भी। तो जैसा बच्चों आपको दिख रहा है determiners, राइट, तो आज हम डिस्कस करेंगे जिसमें आप लोग सबसे ज़्यादा कंफ्यूज होते हो, ठीक है। आपको पता है ए एन दा भी आते हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, हम एक एक करके डिस्कस करेंगे और हम उसकी एक्सरसाइज भी करेंगे। तो चलिए जल्दी से हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो देखो बेटा यहाँ पे क्या लिखा है, Few, a few और the few. इसमें बहुत ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तो सबसे पहले हम इसका यूज़ जानते हैं कि इसको हम यूज़ कहाँ करते हैं। इसको हम यूज़ करते हैं हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ, मतलब जिसको हम काउंट कर सकते हैं फिंगर्स पे, वहाँ पर हम Few, a few और the few का यूज़ करेंगे। क्लियर। अब हमें ये डिफरेंस देखना है कि few, a few, the few में डिफरेंस है क्या, ठीक है। तो देखिए बेटा, few, a few, the few, यहाँ पर ये एरोज लग रहे हैं, मतलब Few मतलब होता है सबसे कम, ना के बराबर, ठीक है। A few मतलब उससे थोड़ा ज़्यादा, ठीक है। और the few मतलब होता है जो भी कुछ है आपके पास वो सारा वो हम the few में यूज़ करते हैं। क्लियर। तो अब हम एग्जाम्पल्स के थ्रू इसको और अच्छे से समझेंगे। जैसे फॉर सपोज, जैसे बेटा फर्स्ट एग्जाम्पल देखो लिखा है आई रीड Few बुक्स, ठीक है, मतलब मैंने ना के बराबर किताब पढ़ी। अगर आपसे कोई पूछे आपने कितनी बुक्स पढ़ी हैं तो आप बोलोगे I have read few books, मैंने सिर्फ ना के बराबर किताब पढ़ी है, ठीक है। उसके बाद देखिए बेटा next example, I read a few books, मतलब मैंने कुछ किताबें पढ़ी हैं। तो Few मतलब ना के बराबर, a few मतलब थोड़ी सी और, और लास्ट में देखो बेटा I read the few books. मैंने एग्जाम्पल्स के थ्रू इसलिए समझाया आपको, मतलब यहाँ पर उसके बाद जितनी भी बुक्स थी उसने वो पढ़ ली, the few books. Clear, चाहे उसके पास चार हो पाँच हो जो भी हो वो उसने पढ़ ली। Few मतलब ना के बराबर, a few मतलब थोड़ा ज़्यादा और the few मतलब जो कुछ है। ये हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन्स के साथ लगेंगे जिसको आप फिंगर्स पर काउंट कर सकते हो, चाहे वो बुक्स हो पूछा जाए, चाहे वो गर्ल्स की बात हो, जिसको भी आप टॉयज़ हो, कार्स हो, जिनको आप काउंट कर सकते हो, वहाँ पर आपको Few, a few और the few का यूज़ करना है। क्लियर। सो नेक्स्ट देखो बेटा little, a little, the little, इसमें भी आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हो कि कहाँ लगाएं। देखो Few हमने बताया प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ, ये दिमाग में बिठा लो जिसको आप काउंट कर सकते हो, ठीक है। Little लगता है बेटा बिफोर सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के साथ, जिसको आप काउंट नहीं कर सकते हो और वो एक चीज़ हो, जैसे वाटर है आप उसको गिन नहीं सकते हो, क्लियर। ऑयल है, इन सब चीज़ों को आप गिन नहीं सकते हो। और एक बात और आपके लिए इजी वे में मैं कर दूं, जिनके आगे यूनिट्स लगी होती हैं, जैसे वाटर को आप लीटर में करते हो, मिल्क को, तो इन सब चीज़ों के पहले हमेशा Little का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हम एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं और पहले ये समझेंगे little, a little, the little में डिफरेंस क्या है। देखो बेटा Little मतलब वही चीज़ ना के बराबर, उससे बड़ा अ Little हो गया, थोड़ा और ज़्यादा, और the little मतलब जो कुछ है आपके पास वो सब कुछ। क्लियर? सो बेटा देखो एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं क्या लिखा, he has little money. अब मनी को आप सोचो कि काउंट करते हैं, बट काउंट्स के आगे क्या लगता है, रुपीज़। तो मैंने क्या बोला, जिनके आगे यूनिट यूज़ करते हैं वहाँ पर हमेशा हम Little का यूज़ करते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर क्या बोला, उसके बाद ना के बराबर पैसा है, Little. ठीक है, अगर हम आ Little यूज़ करेंगे तो मीन्स उसके बाद थोड़ा पैसा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल में आपको और क्लियर हो जाएगा, he has spend the little money, मतलब उसके पास जितना भी पैसा था वो उसने सब कुछ खर्च कर दिया। तो याद रखो Little मतलब बेटा ना के बराबर कुछ, मतलब बिल्कुल ही ना के बराबर है ही नहीं, और आ Little मतलब थोड़ा सा ज़्यादा, और the little मतलब जो कुछ है। तो डिफरेंस समझ में आ गया। Few का हम यूज़ कहाँ करते हैं, हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ। ठीक है, Few का यूज़ प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ और Little का यूज़ सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज़ करते हैं, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते। क्लियर हो गया ना? तो चलिए बेटा अब आ गया नेक्स्ट टॉपिक, मच और मैनी। इसमें भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है कि मच कहाँ लगाना है, मैनी कहाँ लगाना है, सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। वही चीज़ अपने दिमाग में बैठा लो, मच हमेशा लगता है बेटा सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के साथ, जिसको आप काउंट नहीं कर सकते हो। और हमने कहा बताया था Little भी अनकाउंटेबल नाउन के साथ लगता है और मच भी अनकाउंटेबल नाउन के साथ लगता है जहाँ पर यूनिट्स आती हैं। क्लियर समझ में आ गया? जैसे how much water in the glass, कितना पानी है, तो मच का यूज़ होगा, मैनी का यूज़ नहीं होगा। क्लियर? तो चलिए अब मैनी की बात करते हैं बेटा। मैनी हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ लगता है जिसको आप काउंट कर सकते हो। जैसे suppose I am giving example, how many girls in the class, how many books in the library, तो जिनको आप काउंट कर सकते हो वहाँ पर मैनी का यूज़ होता है। जिसको आप काउंट नहीं कर सकते हो फिंगर्स पर, वहाँ पर मच का यूज़ होता है। क्लियर? देखो बेटा जैसे मैंने बताया मच हमेशा कहाँ यूज़ होता है बेटा, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज़ होता है जिसको हम काउंट नहीं कर सकते। बट आप बोलो कि भाई मनी को तो हम फिंगर्स पे काउंट कर सकते हैं, हंड्रेड रुपीज़, टू रुपीज़, लेकिन उसके आगे क्या आता है, आर एस रुपीज़ यूनिट लगी होती है। तो ये बात याद रखो, जिसके आगे यूनिट होती है वहाँ पर हमेशा मच का यूज़ करते हैं। क्लियर? इसीलिए हम यहाँ पर मनी के पहले मच का यूज़ कर रहे हैं। I have much money, मेरे पास बहुत पैसा है। I have many money नहीं कहेंगे, मच मनी कहेंगे। क्लियर? अब उसी तरह आप देखो मैनी का यूज़ अगर हम बताएं आपको बेटा प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ होता है जहाँ पर हम जिसको काउंट कर सकते हैं। जैसे for example I have many pens, मेरे पास बहुत सारे पेन हैं, दो हैं, चार हैं, पाँच हैं, वो आप काउंट कर सकते हो। क्लियर हो गया ना? तो मनी के लिए मच क्यों आया, क्योंकि मनी हमेशा आर एस यानी रुपीज़ लगाते हैं। मैंने बताया ना जहाँ जहाँ यूनिट्स का यूज़ होता है वहाँ पर आपको मच का यूज़ करना है। क्लियर? ये एक छोटी सी एक्सरसाइज टाइप की है, दो क्वेश्चंस की, आप खुद देखो इसको, मैं हट जाती हूँ सामने से, एक बार देख लो, देखो इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या आएगा, फिर हम आपको बताते हैं और आप मैच करना कि वो सही है गलत। क्लियर? चलिए फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। सो फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं बेटा, there is not dash water in the well, well में पानी नहीं है, तो यहाँ पर क्या आएगा, मच आएगा या मैनी आएगा? अभी हमने आपको क्या बताया, तो करेक्ट ऑप्शन is much, क्योंकि water is a सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन, इसलिए हम मच का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो बेटा, how dash students in the class, तो मच का यूज होगा या मैनी का यूज होगा? द करेक्ट ऑप्शन इज, जल्दी से बताओ, दैट इज मैनी, क्योंकि स्टूडेंट्स को आप काउंट कर सकते हो। How many students in the class, तो मैनी में क्या हो गया, प्लूरल काउंटेबल नाउन हम यूज कर सकते हैं। सो बेटा नेक्स्ट इज सम और एनी। इसमें भी बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सम कहाँ लगाना है, हमें एनी कहाँ लगाना है। तो ये बहुत ईजी वे है, आप कभी भी मिस्टेक नहीं करेंगे, चाहे आपका competitive exams हो चाहे कोई भी एग्जाम हो। यहाँ पर अगर आपने ये चीज़ समझ ली तो आगे इसके बाद आपको कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो बेटा, वीडियो को लाइक भी कर दो। तो चलिए अब हम बताते हैं बेटा आपको सम और एनी में डिफरेंस। देखो सम हमेशा पॉजिटिव सेंटेंस में यूज़ किया जाता है, मीन्स एक पॉजिटिव सेंस में किया जाता है। अब कैसे किया जाता है वो हम आपको बताएंगे। और एनी हमेशा बेटा निगेटिव सेंस में किया जाता है। जैसे आपसे किसी ने पूछा कि आपके पास कोई पेन है, आपने कहा नहीं भाई मेरे पास नहीं पेन है, I don't have any pen, वहाँ पे सम पेन यूज़ नहीं करेंगे, तो नॉट आ गया ना, निगेटिव लग गया ना, I don't have any pen, I don't have any book, तो वहाँ पर एनी का यूज़ करेंगे, सम का यूज़ नहीं करेंगे। क्लियर? अब एग्जाम्पल्स के थ्रू हम और अच्छे से समझते हैं। अब देखो क्या लिखा बेटा, I have some pens, मेरे पास कुछ पेन है, सम पेन। दूसरे में देखो आपको क्या लिखा है, अगर हम एनी की बात करें, I don't have any pen, मेरे पास कोई भी पेन नहीं है, तो निगेटिव में चला गया ना। क्लियर हो गया? जैसे यहाँ पर देखो क्या लिखा है, first example, he doesn't want coffee, तो he does not want some या एनी, तो करेक्ट ऑप्शन इज बेटा एनी, क्योंकि यहाँ पर नॉट आ गया। क्लियर? ही डजेंट वांट, उसको कोई कॉफ़ी नहीं चाहिए, सम कॉफ़ी तो होगा नहीं। क्लियर? नेक्स्ट देखो, put dash sugar in my tea, option है आपके पास सम और एनी, जल्दी से बताओ और मैच करो मेरे आंसर से। दैट इज सम, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बेटा, सम। क्लियर? कुछ शुगर मेरी चाय में डाल दो, एनी नहीं आएगा, पुट एनी शुगर थोड़ी ना होगा, put some sugar. Clear? Next example देखो, did you see dash girl there, did you see, क्या तुमने देखी कोई लड़की, तो एनी का हिंदी में मतलब क्या होता है, कोई, तो सम गर्ल नहीं होगा बिकॉज सम मतलब कुछ हो गए, एक दो तीन भी हो सकते हैं, यहाँ पर सिंगुलर है गर्ल, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, एनी, क्योंकि वो निगेटिव में अभी वो पूछ रहा है, देखी भी हो सकती है नहीं भी देखी हो सकती है, तो did you see any girl there. I hope बेटा आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा सम एनी मच मैनी में। क्लियर? चलो भाई अब इस पे आ जाते हैं, that is farther and further. इसमें भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, बट ये बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है। अब आप इसको कैसे करना है, देखो फार्दर हमेशा डिस्टेंस के लिए यूज़ होता है, दूरी, कितनी दूरी है वो, तो फर्दर हम जहाँ कोई एक्स्ट्रा या एडिशनल कोई बात ऐड करते हैं वहाँ पे हम फर्दर का यूज़ करते हैं। अभी इसको एग्जाम्पल के थ्रू और अच्छे से समझेंगे ताकि आपको क्लियर हो जाए और एग्जाम में आपको फुल मार्क्स मिले। एग्जाम्पल पढ़ो बेटा, क्या लिखा है, Delhi is farther from Mumbai than Noida.
तो दिल्ली है वो दूर है बॉम्बे से, अगर हम कंपेयर करें नोएडा से, तो फार्दर यानी दूरी की बात आ गई यहाँ पे। क्लियर? अब हम फर्दर का अगर हम एग्जाम्पल लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। क्या लिखा है, he has nothing further to say, यानी उसके पास अब कुछ कहने को नहीं है, मतलब कोई एक्स्ट्रा चीज़ या कोई एडिशनल बात उसको अब कुछ कहने को नहीं है। तो याद रखो फर्दर हमेशा कोई एक्स्ट्रा चीज़ या कोई एडिशनल बात आपको कहनी है या करनी है, वहाँ पे हम फर्दर का यूज़ करते हैं। एंड फार्दर हमेशा डिस्टेंस के लिए यूज़ होता है, इसमें कोई इतनी बड़ी डिफरेंस नहीं है, बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। So first question is don't make dash delay, farther आएगा या फर्दर आएगा? जल्दी से बताओ, अभी बताया हमने। तो करेक्ट ऑप्शन इज बेटा फर्दर, बिकॉज फार्दर तो हमेशा डिस्टेंस के लिए होता है, यहाँ डिस्टेंस की कोई बात ही नहीं होती। तो डोंट मेक फर्दर डिले मतलब और ज़्यादा डिले मत करो, और अधिक डिले मत करो, यानी एक्स्ट्रा डिले मत करो, एडिशनल डिले मत करो। क्लियर? नेक्स्ट देखो बेटा क्या लिखा है, Shirdi is dash from Delhi than Mumbai. अब यहाँ पर आपको जगहों के बारे में बात हो रही है, सीधी सीधी बात है, तो यहाँ डिस्टेंस की बात हो रही है, तो यहाँ पर क्या आएगा, फार्दर आएगा। Shirdi is farther from Delhi than Mumbai. Clear? I hope आपको अच्छे से समझ में आएगा further and farther, much, many, some, any. अब हम नेक्स्ट बढ़ते हैं और आपको बिल्कुल सब कुछ क्लियर करते चलेंगे। तो चलिए, ये भी बहुत कंफ्यूजिंग वर्ड है, बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं लेटर और लेटर में क्या डिफरेंस है, उनका प्रोनाउंसिएशन सेम है बट स्पेलिंग डिफरेंट है और मीनिंग भी डिफरेंट है। कैसे मीनिंग डिफरेंट है, चलो हम देखते हैं बेटा। लेटर, लेटर मतलब होता है टाइम से हम कनेक्ट करते हैं, बाद में बात करते हैं। जैसे I will talk you later, मैं तुमसे बाद में बात करूँगी, ठीक है। कोई भी चीज़ के लिए हम बाद वाली बात, हम अभी इसको टाल रहे हैं, बाद में कर रहे हैं, दैट इज लेटर। लेटर मतलब यहाँ पर पोजीशन की बात होती है, ऑर्डर की, सेकंड पोजीशन या लास्ट पोजीशन में हम लेटर का यूज़ करते हैं। क्लियर? चलिए अब एग्जांपल्स के थ्रू देखते हैं हम। देखो फर्स्ट एग्जांपल क्या लिखा है बेटा, we will have lunch later, मतलब हम बाद में अपना लंच करेंगे, ठीक है। तो थोड़ी चीज़ को जो हम डिले कर देते हैं, बाद में करेंगे, वहाँ पर हम लेटर का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट देखो बेटा, between coffee and tea, coffee और टी के बीच में अगर हम बात की जाए तो आई चूज़ लेटर, मैं बाद वाली चूज़ करूँगी। लेटर मतलब यहाँ हो गया पोजीशन, दैट इज़ टी, मैं टी को चूज़ करूँगी। अगर मुझे किसी ने कहा कि भैया कॉफ़ी लेंगे टी लेंगे, तो मैंने टी को यानी लेटर यानी टी को, उसको समझ में आ जाएगा। अगर सामने वाले को लेटर का मीनिंग पता होगा तो वो समझ जाएगा इस बंदे को टी चाहिए, कॉफ़ी नहीं चाहिए। क्लियर? तो दिस पोजीशन जो लास्ट सेकेंड पोजीशन होती है वहाँ पर हम लेटर का यूज़ करते हैं। क्लियर? चलो बेटा नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो क्या लिखा है, I will see you dash later या लेटर, मैं तुमको क्या बाद में मिलूंगी, ठीक है, तो लेटर आएगा। She offered me more money, उसने मुझे बहुत ज़्यादा पैसा ऑफर्ड किया था, और अ कार, एक कार भी ऑफर करी थी। आई चूज द लेटर या लेटर, लेटर, तो उसने क्या चूज़ किया जल्दी बताओ, उसने कार चूज़ करी, तो यहाँ पर आ जाएगा लेटर। क्लियर? चलिए भाई अब आते हैं हम एल्डेस्ट और ओल्डेस्ट। इसमें भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है कि कहाँ हमें यूज़ करना है एल्डेस्ट और ओल्डेस्ट। बहुत ईजी वे है, अगर बेटा आपने ये वीडियो पूरी अच्छे से देखी है, समझी है, तो आप, आप कहीं भी ये गलती नहीं करेंगे, और चाहे वो आपके competitive exams हो चाहे आपके बोर्ड्स के एग्जाम हो, वहाँ भी आपको फुल मार्क्स मिलने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं एल्डेस्ट और ओल्डेस्ट में डिफरेंस क्या है। ठीक है, एल्डेस्ट और ओल्डेस्ट, एल्डेस्ट हमेशा फैमिली के लिए, सेम फैमिली में जो बंदे लोग हैं, जो लोग हैं, वहाँ पर हम यूज़ करते हैं। जैसे he is my eldest son, वो मेरा सबसे बड़ा बेटा है। क्लियर? तो फैमिली जो मेंबर्स होती है, एक ही फैमिली के मेंबर्स होते हैं, वहाँ हम एल्डेस्ट का यूज़ करते हैं। ओल्डेस्ट की बात करें, not in the same family, एक फैमिली में नहीं होगा, पर्सन और थिंग्स के लिए, दोनों चीज़ें के लिए यूज़ करते हैं, बट हमेशा एल्डेस्ट पर्सन्स के लिए यूज़ होता है, सिर्फ पर्सन्स के लिए एल्डेस्ट का यूज़ करते हैं। बट ओल्डेस्ट के लिए हम पर्सन के लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं और उसको किसी चीज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे this is the oldest monument in the town, ये सबसे पुराना मॉन्यूमेंट है। क्लियर? आगे बस हम एल्डेस्ट नहीं बोलेंगे वहाँ पे। तो चलिए अब एग्जाम्पल देखो, नंबर फर्स्ट एग्जाम्पल देखो, आपको क्लियर होता जाएगा और मैं आपको अच्छे से और क्लियर करेंगे। Her eldest son is very intelligent, मतलब उसका जो बड़ा बेटा है वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है। क्लियर? क्योंकि यहाँ लड़के की बात हो रही है। आगे बात समझ में, एक ही फैमिली की बात हो रही है, जैसे आपके घर में भाई बहन है या जो भी हैं, या एल्डेस्ट आप कह सकते हो उसका ब्रदर या जो भी। सेकेंड देखो बेटा क्या लिखा, श्याम बाबू जो है dash man in the village, गांव में। अब यहाँ पर अगर ऑप्शन आ जाता है एल्डेस्ट या ओल्डेस्ट, तो ओल्डेस्ट आता, मतलब वो सबसे पुराने, वो एक फैमिली के नहीं, यहाँ पर एक गांव की बात हो रही, पूरे गांव में। क्लियर? समझ में आ गया? फैमिली में आपके पाँच छः मेंबर्स होते हैं, ज़्यादा ज़्यादा छः होते हैं, सात होते हैं, तो वहाँ पर एल्डेस्ट का यूज़ करेंगे। पर एक पूरे फैमिली, पूरे विलेज या किसी सिटी की बात होगी तब वहाँ पर हम ओल्डेस्ट का यूज़ करेंगे। क्लियर? नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो बेटा क्या लिखा, this is the oldest temple in the village, गांव में सबसे पुराना टेम्पल। अभी मैंने क्या बताया, ओल्डेस्ट हम पर्सन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और थिंग्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। पर्सन के लिए हमने यूज़ कर दिया, क्लियर, और थिंग्स के लिए हमने टेम्पल के लिए यूज़ कर दिया ओल्डेस्ट। आगे बात समझ में, बट एल्डेस्ट सिर्फ पर्सन्स के लिए यूज़ करते हैं, थिंग्स के लिए हम यूज़ नहीं करते हैं। तो अभी तक हमने पढ़ा, आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। एक बार और वीडियो देख लो दोबारा से और क्लियर हो जाएगा। चलो अब हमने आपके लिए बेटा ये एक्सरसाइज रखी है, जल्दी से इसको सॉल्व करते जाओ और मेरे आंसर से मैच करते जाओ, देखो आपको कितने पॉइंट्स मिले हैं। क्लियर? चलिए फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, how dash water in this bucket. आपके पास ऑप्शन है मच और मैनी, जल्दी बताओ क्या ऑप्शन आएगा? मच, बिकॉज वाटर क्या है, एक अनकाउंटेबल नाउन है जो मैं बता चुकी हूँ। नेक्स्ट देखो बेटा, there is dash coffee in the kitchen but there is not milk, तो सम या एनी क्या आएगा जल्दी बताओ। देयर इज सम कॉफ़ी, यहाँ पर कुछ कॉफ़ी है और एनी हमेशा निगेटिव फॉर्म में लगता है जो मैं बता चुकी हूँ आपको। Coffee in the kitchen but there is not any milk, कोई मिल्क नहीं है। चलो नेक्स्ट देखो बेटा, सी सॉरी यहाँ पर ई देयर आया था, ई मिसिंग हो गया, कोई बात नहीं। So there is dash hope of his recovery. अब बात देखो यहाँ पर किसकी हो रही है, होप की हो रही है। होप क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है जिसको आप काउंट नहीं कर सकते हैं और ना कुछ उसकी होप है, आशा है, तो आ लिटिल आएगा, आ फ्यू नहीं आएगा बिकॉज फ्यू हम हमेशा काउंटेबल नाउन्स के साथ यूज करते हैं, क्लियर, जिनको आप काउंट कर सकते हैं, होप को आप काउंट नहीं कर सकते। नेक्स्ट देखो बेटा, he has nothing dash to say, यहाँ पर उसके पास अब कुछ और कहने को नहीं है। अभी हमने आपको बताया था ना, फार्दर आएगा या फर्दर आएगा, दैट इज फर्दर, फार्दर हमेशा डिस्टेंस के लिए लगता है। नेक्स्ट देखो बेटा, Vinod is dash than his brother, विनोद अपने भाई से क्या है? एल्डर है, क्योंकि एक फैमिली की बात आ रही है, ओल्डर नहीं आएगा। क्लियर? नेक्स्ट देखो, Rani and Madhu are good sister but the dash is very active. Rani Madhu अच्छी बहनें हैं, लेकिन कौन एक्टिव है जल्दी बताओ, लेटर या लेटर? दैट इज लेटर, क्योंकि लेटर बाद वाली होती है, लेटर पोजीशन के लिए होता है, तो यानी मधु जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है। नेक्स्ट देखो बेटा, this is the dash temple in the village. Easy, बहुत easy, that is oldest. I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, आपको एक्सरसाइज भी कराई, हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी। तो जल्दी से इसी बात को चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो and all the best for exam. मिलते हैं इसी तरह अच्छी अच्छी नई वीडियो के साथ। बेटा प्लीज़ कमेंट करो, लाइक करो। तब तक के लिए take care and bye bye.